नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ओनली ट्रुथ पर। एंटरटेनमेंट वर्ल्ड से एक चौंकाने वाली खबर सामने आ रही है। प्रसिद्ध भजन गायक नरेंद्र चंचल जी का निधन हो गया है। शुक्रवार दोपहर को नरेंद्र चंचल ने आखिरी सांस ली। भजन गायक पिछले तीन महीनों से बीमार थे और उन्हें दिल्ली के अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था, जहां नरेंद्र चंचल का लंबे समय से इलाज जारी था। नरेंद्र चंचल ने कई भजनों के साथ हिंदी फिल्मों में भी गाने गाए हैं। हालांकि उनको भजन गायकी के लिए खास तौर पर जाना जाता था। नरेंद्र चंचल का जन्म 16 अक्टूबर 1940 को अमृतसर में एक धार्मिक पंजाबी परिवार में हुआ था। वह एक धार्मिक माहौल में पले बड़े हुए हैं, जिसकी वजह से उनको भजन कीर्तन गाना शुरू से ही पसंद था। सालों के संघर्ष के बाद नरेंद्र चंचल ने 1973 में आई ऋषि कपूर डिम्पल कपाड़िया की फिल्म बॉबी के लिए गाना गाया था। ये बॉलीवुड गाना बेशक मंदिर मस्जिद गाया था। इसके लिए नरेंद्र चंचल को Filmfare best male playback award मिला था। उन्हें अमेरिकी राज्य जॉर्जिया की मानद नागरिकता भी प्राप्त थी। फिल्म बॉबी के बाद नरेंद्र चंचल ने 1974 में बेनाम और रोटी कपड़ा और मकान फिल्म के लिए गाने गाए। लता मंगेशकर के साथ नरेंद्र चंचल बाकी कुछ बचा को महंगाई मर गई मार गई गाना गाया। इसके अलावा उन्होंने मोहम्मद रफ़ी के साथ।